नारायण कवच का नित्य पाठ करने से भगवान नारायण स्वयं भक्त की रक्षा करते हैं। भगवान कभी अपने भक्तों से भेदभाव नहीं करते। परमात्मा की नज़र में हर भक्त एक जैसा रहता है। वर्तमान में हमने जन्मदिन को उत्साह का दिन तो मनाया, लेकिन गलत परंपरा के साथ हम जन्मदिन मना रहे हैं। उस दिन दीप प्रज्वलन करना चाहिए, पवित्र नदियों में सरोवर के तट पर दीपदान करना चाहिए, लेकिन हम पाश्चात्य संस्कृति में जन्मदिन के अवसर पर मोमबत्ती बुझाने का कार्य कर रहे हैं। यह बहुत गलत है। जन्मदिन को यादगार बनाएं, सुंदरकांड करें, भजन संकीर्तन का आयोजन रखें, सत्यनारायण व्रत कथा करें। ऐसे मंगल आयोजन जन्मदिन पर होने चाहिए। दीपों का चैतन्य होना चाहिए, ना कि मोमबत्ती को बुझाने का काम होना चाहिए। भगवान एक है, भक्त अनेक हैं, हमें भक्ति का मार्ग अपनाना चाहिए। भागवत जी भव सागर से पार करती हैं। भागवत एक ऐसा सागर है जो जिस भाव से गोता लगाता है वह रत्न उसे प्राप्त होता है। इससे पहले भगवान श्री नारायण ने ब्रह्मा जी को कथा सुनाई, ब्रह्मा जी ने नारद जी को सुनाई, नारद जी ने वेद व्यास को सुनाई, वेद व्यास ने अपने पुत्र सुखदेव को यह दिव्य कथा सुनाई और सुखदेव ने श्रीमद् भागवत कथा राजा परीक्षित को सुनाई। यह दिव्य कथा सात दिनों में अमृतमय फल देती है। खातेगांव से प्रदीप साहू की रिपोर्ट।